दोस्तों एक अच्छी और ज्यादा पैसे वाली नोकरी की तलाश हर विक्ति करता है लेकिन सभी को ऐसा मुका और ऐसी नोकरी नहीं मिलती हम सब सोचते हैं कि सिर्फ सरकारी नोकरी में ज्यादा स्कोप और ज्यादा पैसा है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है आप गलत सोचते है ऐसी बहुत सारी जॉब्स है जो भारत में जिनमें लाकों और करोड रूपे का वेतन लोगों को दिया जाता है अगर आप भी उनमें से एक है जो अपनी सेलरी से कुछ नहीं है तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे जोब्स के बारे में जिनमें दुनिया के सबसे ज़्यादा सेलरी दी जाती है दरसल लोगों के पास अच्छी डिगरी और नौलिज होने के बाद भी उन्हें अच्छी सेलरी नहीं मिल पाती है तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं दुनिया कैसे जोब्स के बारे में जहापर सबसे ज़्यादा वितन मिलता है दोस्तो सबसे पहली जोब है सी यो यानि की चीप एक्जिगेटिव अपसर की किसी भी कमपनी के लिए बहुत महतोपुरन होते हैं पूरी कमपनी का बार इने के उपर होता है और कमपनी की अच्छी बुराई सबके जिम्मधरी इने की होती है इसलिए इनकी कमाई भी बहुत अच्छी होती है शायद आपको सुनकर हैरानी होगी कि भारत जैसे देश में करोड़ रुपे कमा लेते हैं सैलरी के अलावा एक सियो को कमपनी के शेर और इन्वेस्टिंग भी मिलती है जिसको उनको ज़्यादा मुनापा होता है इसलिए एक सियो की नोकरी बहुती ज़्यादा सुरक्ष जाब मानी जाती है दोस्तों आपका फेवरेट सियो कौन सा है हमें कमेंट करके ज़रू बताइएगा नमबर टू इन्वेस्टमेंट बैंकर्स दोस्तों क्या आप जानते कि इन्वेस्टमेंट बैंकर को मनी मैन भी कहा जाता है क्योंकि इनका रोज पैसों के साथ दिन गुजरता है जी हाँ इन्वेस्टमेंट बैंकर आपके लिए और किसी भी कमपनी के लिए लाब दायक होते है क्योंकि ये फाइनेंस एडवाइस देते है इन्हें मारकेट और अलग फाइनेंसियल चीजों का बहुत ही ज़्यादा ग्यान होता है शुरुआत में इनके सेलरी बारा लाक से होती है और आगे बढ़ते हुए अनुबों के साथ साथ पचास से साथ लाक तक भी पहुच जाती है इसका मतलब ये कि हर मैने आसानी से पाच या छे लाक रुपे कमा लेते है आप भी इन्वेस्टमेंट बैंकर बनकर अच्छे पैसे कमा सकते है तो बस आपको फाइनेंस के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए नमबर त्री चार्डट अकाउंटन दोस्तों चार्डट अकाउंटन की पढ़ाई बहुत ही मुश्किल होती है ये सबी जानते हैं कि जीतोर महिनत करने के बाद भी इसमें सपलदा प्राप्त होती है एक सिये का हर दिन का काम फाइनेंस और अकाउंटिंग में होता है जिसकी देखरेक इनकी निगरानी में होती है इसलिए हर कमपणी और पबलिक संस्तान सिये की खोजर में रहते है और यही कारणी के इने इतने पैसेद मिलते है भारत में पहले बहुत कम सिये थे लेकिन अब धिरे धिरे उनकी तादाद भी बढ़ती जा रही है आपको शायद जानकर हैरानी होगी कि एक सिये का एक साल में लगबग 25 से 30 लाग रुपे का पैकेज होता है दोसो सरजन को आम अदमी में भगवान भी कहा जाता है क्योंकि एक मरिज की जान उनके ही हातों में होती है इसलिए लोग इन्हें पैसे देने से कत्राती नहीं है आपने यहाँ तक भी सुना होगा कि दोक्टर का व्योसा एक मात्र ऐसी जगह है जहाँ पर कभी भी रिशन सन नहीं आता सर्जन घंटों तक मरिज का इलाज करते है और इसलिए इन्हें अच्छे पैसे भी मिलते है अच्छा सर्जन साल में लगबग 10-12 लाक रुपे की कमाई कर लेता है यानि के हर मैने 1-2 लाक रुपे की आसानी से कमाई लेता है और अगर इनके प्राइवेट सर्जन की बात हो तो इनकी इंकम और भी ज़्यादा होती है आप सोच रहे होंगे कि एक सर्जन को इतने पैसे क्यों तो आपको बता दे कि एक सर्जन बनना कोई भी वच्चों का खेल नहीं है इसके पीछे कड़ी मेनत और पढ़ाई भी होती है दोस्तों बिजनिस एनलिस्ट किसी भी कमपनी के लिए बहुत ही महतुपुर्ण होते है क्योंकि इनके एनलिसिस पर बहुत कुछ निर्बर करता है और सबसे ज़्यादा कमपनी का मुनाफ़ा इसलिए हर बड़ी कमपनी अच्छे से अच्छा बिजनिस एनलिस्ट ढूंडने की कोशिश करती है इसा देखा जाए तो भारत में एक बड़ा बिजनिस एनलिस्ट साल में 20-24 लाक रुपे यानि हर मैने 2-3 लाक रुपे आराम से कमा लेता है और इसके अलावा कमपनी के मुनाफ़े को देखकर इनलिस भी मिलता है जो बहुत ही ज्यादा होता है तो क्या आप भी बनना चाहेंगे हमें कमेंट करके जरू बताएगा नमबर 6 पाइलट दोस्तों एक पाइलट के जिन्दगी आसमानों में होती है ये तो आपने सुनाई होगा लेकिन क्या आप जानती कि इनकी सेलरी आसमान को चूने के बराबर ही होती है जी हाँ दोस्तों सुनकर आज चेरे जकित मत हुईएगा क्योंकि एक पाइलट के हातों में हजारों यात्रियों के जिन्दगी होती है और इनके पाइलट की ट्रेनिंग भी कटीन होती है यही कारणे कि इन्हें बहुत पैसे भी दिये जाते है क्या आप सोच सकते है कि कमर्शियल पाइलट को साल का लगबग 15-20 लाक रुपे का पैकेश दिया जाता है और एक हेलिकाप्टर पाइलट को 12-15 लाक रुपे का पैकेश दिया जाता है क्योंकि दोस्तों इनके हातों में हजारों लोगों की जान होती है तो दोस्तों यही थे दुनिया बर के से जॉब जहाँ पर सबसे ज़दा सेलरी दी जाती है दोस्तों आप इन जॉबस में से कौन सी जॉब करना पसंद करेंगे हमें कमेंट करके जरू बताएगा और इसी तरह के इंटरस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा